हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर VIKAS JHALANI आपका फिर से स्वागत करता हूं। और आज हम टैक्स में लेक्चर टू हमारा आज का है और लेक्चर टू में हम डिस्कस करने वाले हैं बेसिक कंसेप्ट। लास्ट लेक्चर में हमने बेसिक कंसेप्ट के बारे में ही डिस्कस किया था, कुछ पॉइंट हम डिस्कस कर चुके थे। आज हम वापस बेसिक कंसेप्ट के बचे हुए पॉइंट डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं बच्चों। Tax, that is for junior accountant and account officer. Income tax act, जैसा कि हमने लास्ट लेक्चर में डिस्कस किया था, there are 298 sections and 14 schedule. 298 धाराएं हैं, 14 अनुसूचियां हैं। बहुत बड़ा एक्ट है ये अपने आप में। तो इस एक्ट के सेक्शन वन से स्टार्ट करते हैं। सेक्शन वन, एक्ट का सेक्शन वन हमें बताता है act scope and commencement. Act scope and commencement के बारे में बताता है। एक्ट यानी इनकम टैक्स के लिए कौन सा एक्ट है, कौन सा एक्ट है जो हमें पढ़ना है इनकम टैक्स के लिए। तो इसके लिए हमें पढ़ना है income tax act 1961। Income tax act 1961 हमें इसके लिए पढ़ना है। ये हम डिस्कस कर चुके हैं। मेन एक्ट, इनकम टैक्स का एक्ट का, इनकम टैक्स का मेन एक्ट क्या है? Income tax act 1961। Scope, scope यानी क्षेत्र। क्या क्षेत्र है इस इनकम टैक्स एक्ट का? क्षेत्र का है, अर्थात ये इनकम टैक्स एक्ट लागू कहां पर है, ये हमारा जो इनकम टैक्स एक्ट 1961 है ये कहां पर एप्लीकेबल है? तो it is applicable to whole of India, पूरे भारतवर्ष में ये लागू है, पूरे भारतवर्ष में ये लागू है। कमेंसमेंट कब से लागू हुआ, कब से लागू हुआ है ये? तो ये लागू हुआ है फर्स्ट अप्रैल 1962 से। फर्स्ट अप्रैल 1962 से ये एप्लीकेबल है। तो इनकम टैक्स एक्ट का सेक्शन वन, बच्चों ध्यान दीजिएगा, इनकम टैक्स एक्ट का सेक्शन वन हमें क्या बताता है? Act scope and commencement act, of course income tax act 1961। Scope कहां पर ये एप्लीकेबल है? पूरे भारतवर्ष में एप्लीकेबल है, इंक्लूडिंग जम्मू कश्मीर। अब तो जम्मू कश्मीर आप सबको पता है, पहले कुछ एक्ट जो है वो जम्मू कश्मीर में एप्लीकेबल नहीं हुआ करते थे, अब तो सारे एक्ट जम्मू कश्मीर में एप्लीकेबल हो गए हैं। कब से ये लागू हुआ? एक अप्रैल उन्नीस सौ बासठ से ये लागू हुआ है, ये वाला एक्ट, इनकम टैक्स एक्ट 1961, 61 में बना, एक अप्रैल से ये एप्लीकेबल हो गया। क्लियर? सेक्शन टू पे आते हैं। इनकम टैक्स एक्ट का सेक्शन टू जो हमें बताता है डिफरेंट डेफिनेशंस, परिभाषाएं। सेक्शन टू परिभाषाओं, परिभाषाएं बताता है। सेक्शन 2 हमें परिभाषाओं के बारे में बताता है। एक्चुअली जब भी एक्ट बनाया जाता है तो उसमें चीजों को डिफाइन किया जाता है कि किस चीज का क्या मतलब है, तो उसके लिए सेक्शन 2 बना हुआ है जिसमें बहुत सारी डेफिनेशन दी गई है, बहुत सारी, ताकि कोई कंफ्यूजन ना हो। बहुत सारी डेफिनेशन है, लेकिन हम केवल सिलेक्टेड डेफिनेशन पढ़ेंगे जो हमारे कोर्स, हमारे सिलेबस से रिलेटेड है। आउट ऑफ सिलेबस हम बात नहीं करेंगे। जो सिलेबस में जो चीज आने वाली है उससे रिलेटेड चीजें हम डिस्कस करने वाले हैं। तो कुछ सिलेक्टेड डेफिनेशन है जो हम डिस्कस करने वाले हैं। उसमें पहली डेफिनेशन है असेसी। असेसी, ध्यान दीजिएगा बेटा, असेसी स्पेलिंग याद कर लीजिए, सारे हिंदी मीडियम स्टूडेंट भी ध्यान दीजिएगा, सारे student. Assessee, A double S E double S double E, A double S E double S double E, assessee की डेफिनेशन क्या है, असेसी क्या है उसके बारे में मैं आपको बता रहा हूं। असेसी को हिंदी में बोलते हैं करदाता। सब लोग ध्यान दीजिएगा, असेसी को हिंदी में क्या बोलते हैं? करदाता, tax payer. In general word अगर हम बात करें तो ये है टैक्स पेयर, लेकिन लो में इसको क्या टर्म दी गई है? Assessee, A double S E double S double E, assessee. Assessee कौन है? करदाता। करदाता कौन है वो हम डिस्कस करेंगे। और इसकी डेफिनेशन दी गई है सेक्शन 2 सबसेक्शन 7 में। बेटा हमारा जो एक्ट है कितने सेक्शन में डिवाइडेड है हम डिस्कस कर चुके हैं, 298 सेक्शंस में। और इन सेक्शन में भी बहुत सारे सब सेक्शंस हैं, यानी सेक्शन के अंदर भी बहुत सारे सेक्शन हैं जिन्हें हम बोलते हैं सब सेक्शन। तो सेक्शन 2 जो डेफिनेशन का है उस सेक्शन 2 की सब सेक्शन 7 में असेसी की परिभाषा दी गई है। और क्या परिभाषा दी गई है? Any person who is liable to pay tax, कोई भी व्यक्ति जो टैक्स चुकाने के लिए उत्तरदायी है, कोई भी व्यक्ति जो कर चुकाने के लिए उत्तरदायी है, कोई भी वो व्यक्ति जो कर चुकाने के लिए उत्तरदायी है उसको हम क्या बोलते हैं? असेसी, असेसी, टैक्स पेयर। और इसकी डेफिनेशन कहां गिवन है? सेक्शन 2 सबसेक्शन 7 में। बेटा दिमाग में बैठा लीजिएगा, सेक्शन 2 सबसेक्शन 7, कोई भी वो व्यक्ति जो टैक्स चुकाने के लिए उत्तरदायी है। अब कोई भी व्यक्ति यानी पर्सन, पर्सन की डेफिनेशन क्या है? तो पर्सन की डेफिनेशन दी गई है सेक्शन 2 सबसेक्शन 31 में। पर्सन की डेफिनेशन है सेक्शन 2 सबसेक्शन 31 में। और पर्सन में नेचुरल पर्सन भी आते हैं और आर्टिफिशियल पर्सन भी आते हैं।
बहुत ब्रॉड डेफिनेशन है इनकम टैक्स एक्ट में पर्सन की। सेक्शन 2 सबसेक्शन 31, खाली नेचुरल पर्सन को ही नहीं, इसमें आर्टिफिशियल पर्सन को भी इंक्लूड किया गया है। क्यों जानना चाहते हैं पर्सन के बारे में, ध्यान दीजिएगा, क्योंकि अभी हमने उससे पहले कौन से डेफिनेशन पढ़ी, असेसी। असेसी किसे कहते हैं, करदाता किसे कहते हैं, वो व्यक्ति, वो पर्सन जो टैक्स चुकाने के लिए उत्तरदायी है। तो पर्सन कौन है भाई? तो पर्सन की डेफिनेशन सेक्शन 2 सबसेक्शन 31 में दी गई है। और सेक्शन 2 सबसेक्शन 31 क्या कहता है, यहां पर पर्सन में नेचुरल और आर्टिफिशियल दोनों व्यक्तियों को शामिल किया जाएगा। यहां व्यक्ति की परिभाषा में प्राकृतिक एवं कृत्रिम व्यक्ति को, व्यक्तियों को शामिल किया गया है। तो केवल प्राकृतिक व्यक्ति ही नहीं, कृत्रिम व्यक्ति भी इसमें शामिल हैं। अब आप बोलोगे प्राकृतिक और कृत्रिम व्यक्ति क्या होते हैं? प्राकृतिक व्यक्ति मतलब नॉर्मल ह्यूमन बीइंग, अपने जैसे लोग, नेचुरल पर्सन। अब कृत्रिम व्यक्ति कौन होते हैं? कृत्रिम व्यक्ति होती है संस्थाएं। बेटा हम जो भी बिजनेस करते हैं, जो भी एक्टिविटीज करते हैं, उसके लिए हम कोई संस्था खोलते हैं। तो जो संस्था हम खोलते हैं किसी भी रूप में, उस संस्था को हम बोलते हैं कृत्रिम व्यक्ति। चलाने वाले प्राकृतिक व्यक्ति ही होते हैं, लेकिन एक अलग उनका स्टेटस होता है। तो प्राकृतिक व्यक्ति अपने जैसे लोग, और कोई संस्था वो कृत्रिम व्यक्ति। तो दोनों को इनकम टैक्स एक्ट में पर्सन के डेफिनेशन में इंक्लूड किया गया। अर्थात इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ इनकम टैक्स प्राकृतिक व्यक्तियों से भी वसूल किया जाएगा और कृत्रिम व्यक्तियों से भी वसूल किया जाएगा, जो कि संस्था के रूप में है। कोई नहीं बचने वाला इनकम टैक्स से। कौन कौन इसमें कवर होंगे? आ जाते हैं, कौन कौन कवर होंगे। इट इंक्लूड्स इंडिविजुअल, इसमें आएगा कौन? पर्सन के डेफिनेशन में आएगा कौन? इंडिविजुअल। इंडिविजुअल मतलब हिंदी में से बोलते हैं व्यष्टि। बेटा ध्यान दीजिएगा, व्यष्टि, व्यष्टि बोलते हैं इसको हिंदी में। और व्यष्टि मतलब नेचुरल पर्सन, प्राकृतिक व्यक्ति, यानी मानव, अपने जैसे लोग। अपने जैसे लोग इस डेफिनेशन में कवर होते हैं। यानी अगर मेरी कोई इनकम है और उस इनकम पे मुझे टैक्स देना है तो मैं किस रूप में टैक्स दूंगा? एज इंडिविजुअल। इंडिविजुअल, दिमाग में इंडिविजुअल ध्यान रखिएगा, हिंदी मीडियम स्टूडेंट भी ध्यान रखिए इंडिविजुअल, क्योंकि ये टर्म्स जो है वो यही टर्म्स काम आती है मोस्टली। तो इंडिविजुअल दिमाग में बैठा लीजिए। कौन है? नेचुरल पर्सन, अपने जैसे लोग। क्लियर है पॉइंट, समझ में आ गया? तो उसको पर्सन की डेफिनेशन में इंक्लूड किया गया है। इंडिविजुअल में भी कैटेगरी है, ध्यान दीजिएगा, इंडिविजुअल में भी कैटेगरी है, male, female, senior citizen, super senior citizen, ये इंडिविजुअल की कैटेगरीज हैं। अब आप बोलोगे कि सर ये कैटेगराइज करने की जरूरत क्या है? ये कैटेगराइज करने की जरूरत इसलिए है क्योंकि सरकार ने इन सभी कैटेगरीज के लिए अलग-अलग सिस्टम बनाए हुए हैं, अलग-अलग टैक्स रेट बनाई हुई है, तो क्या करें, इसलिए इसको कैटेगराइज करना जरूरी है। Male, female, senior citizen, super senior citizen. Male female अपने को पता है ही। सीनियर सिटीजन किसे कहते हैं? वो व्यक्ति जिसकी आयु 60 साल या उससे ज्यादा है, 60 साल या उससे ज्यादा है, 60 साल एग्जैक्ट 60 साल या फिर उससे ज्यादा, उस व्यक्ति को हम बोलते हैं सीनियर सिटीजन, वरिष्ठ नागरिक। सीनियर सिटीजन हिंदी में बोलें तो क्या बोलेंगे? वरिष्ठ नागरिक। वरिष्ठ नागरिक, ध्यान रखिएगा सब लोग, वरिष्ठ नागरिक, सीनियर सिटीजन, मेल फीमेल तो आपको पता है। सीनियर सिटीजन वरिष्ठ नागरिक किसे कहेंगे? वो व्यक्ति जिसकी आयु प्री, प्रीवियस ईयर, ये प्रीवियस ईयर क्या है ये मैं बताऊंगा अभी आपके, जस्ट नेक्स्ट डेफिनेशन इसी की है। अगर उसकी आयु किसी वर्ष में 60 साल या उससे ज्यादा हो जाती है तो उसको हम बोलते हैं सीनियर सिटीजन। तो सुपर सीनियर सिटीजन कौन है? इसको बोलेंगे अति वरिष्ठ नागरिक। अति वरिष्ठ नागरिक, अति वरिष्ठ नागरिक यानी सुपर सीनियर सिटीजन कौन है? जिसकी आयु 80 साल या उससे ज्यादा हो जाए, 80 साल या उससे ज्यादा, तो उसको हम बोलते हैं सुपर सीनियर सिटीजन। और ये मेल भी हो सकते हैं, फीमेल भी हो सकते हैं, जरूरी नहीं है। Senior citizen, super senior citizen male और फीमेल दोनों के लिए। तो मेल, फीमेल और उसमें भी सीनियर सिटीजन या super senior citizen. Senior citizen वरिष्ठ नागरिक जिसकी आयु 60 साल या उससे ज्यादा हो जाए, सुपर सीनियर सिटीजन जिसकी आयु 80 साल या उससे ज्यादा हो जाए, उसको हम बोलेंगे सुपर सीनियर सिटीजन। और कैटेगराइज क्यों किया गया, जैसा मैंने आपको बताया, सबके लिए गवर्नमेंट ने टैक्स सिस्टम अलग बनाया है। क्या से सिस्टम है वो तो हम लेटर ऑन डिस्कस करेंगे। क्लियर है यहां तक पॉइंट? आगे चलते हैं।
और कौन पर्सन की डेफिनेशन में आएगा, और कौन आएगा? H U F, H U F that is Hindu undivided family. Hindu undivided family यानी सिंपल शब्दों में बात करें करें जॉइंट फैमिली, जॉइंट फैमिली संयुक्त परिवार, जॉइंट फैमिली संयुक्त परिवार। बेटा कई बिजनेस आप देखते हैं जो संयुक्त परिवार के बिजनेस होते हैं, जिसमें आ, परिवार के सारे सदस्य जिसमें इन्वॉल्व होते हैं, एक साथ वो बिजनेस करते हैं, तो वो जॉइंट फैमिली। अब जॉइंट फैमिली के लिए गवर्नमेंट ने बोला कि इनको अलग अलग टैक्सेबल करने की जरूरत नहीं, इनको एक साथ एज जॉइंट फैमिली टैक्सेबल किया जाएगा। तो एक एचयूएफ वाला कंसेप्ट गवर्नमेंट ने बना दिया। क्लियर है? इसके बाद बात आती है फर्म। फर्म फर्म का मतलब यहां पर पार्टनरशिप फर्म से है, साझेदारी फर्म, साझेदारी फर्म से यहां पे मतलब है। और इसमें एलएलपी भी आता है। एलएलपी क्या हुआ? लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप। ये भी एक प्रकार की पार्टनरशिप होती है, साझेदारी फर्म होती है। दोनों में फर्क क्या है? सामान्य साझेदारी फर्म में क्या होता है, जो साझेदार होते हैं उनकी असीमित दायित्व होता है, अर्थात यदि साझेदारी फर्म दिवालिया हो जाए या उनको लॉस हो जाए तो ऐसी स्थिति में जो उसके पार्टनर हैं, साझेदार है, वो अपनी व्यक्तिगत संपत्तियों से उसको पेमेंट करेंगे। लेकिन एलएलपी में ये लायबिलिटी लिमिटेड हो जाती है, अर्थात अगर एलएलपी में लॉस हो जाए तो जो पार्टनर्स हैं उन्हें अपनी व्यक्तिगत संपत्ति से कोई भी पैसा लाने की जरूरत नहीं है। तो यहां पर अनलिमिटेड लायबिलिटी होती है सिंपल पार्टनरशिप फर्म में, और एलएलपी में वो लायबिलिटी लिमिटेड हो जाती है। That is the basic difference. और भी बहुत सारी चीजें, लेकिन मैं आपको बेसिक डिफरेंस बता रहा हूं। इनको भी पर्सन की डेफिनेशन में इंक्लूड किया गया है, अर्थात ध्यान दीजिएगा ये सब आर्टिफिशियल पर्सन है, एचयूएफ हुआ, फर्म हुआ, एलएलपी, सब आर्टिफिशियल पर्सन है। और ये हम किस लिए यूज करते हैं? बिजनेस करने के लिए। आपको कोई बिजनेस करना है तो उसके लिए एक संस्था आपको बनानी पड़ेगी, और उस संस्था के संस्था का स्टेटस क्या हो सकता है? तो संस्था का अलग अलग स्टेटस हो सकता है। वो एचयूएफ के रूप में हो सकता है, वो एक फर्म के रूप में हो सकता है, वो एक कंपनी के रूप में हो सकता है। तो ये स्टेटस अलग अलग है, जिसको जो स्टेटस सुटेबल करता है वो उस स्टेटस से उस संस्था को बनाकर बिजनेस चालू कर सकता है। तो गवर्नमेंट ने कहा अगर कोई व्यक्ति एचयूएफ के नाम से काम कर रहा है, या कोई व्यक्ति फर्म के नाम से काम कर रहा है, या कोई व्यक्ति एलएलपी के नाम से काम कर रहा है, इनको अलग से टैक्सेबल किया जाएगा, इनको पर्सन के डेफिनेशन में इंक्लूड किया गया है। फॉर एग्जाम्पल, मैं एक मैं और मेरा दोस्त दो जने मिलकर एक फर्म खोल लेते हैं, पार्टनरशिप फर्म, और उससे कोई बिजनेस करते हैं, तो उससे होने वाली इनकम मेरी पर्सनल इनकम नहीं मानी जाएगी। वो किसकी इनकम मानी जाएगी? उस पार्टनरशिप फर्म की इनकम मानी जाएगी, और जो टैक्स दिया जाएगा वो उस पार्टनरशिप फर्म के फॉर्म में ही दिया जाएगा। अब आप बोलोगे सर अल्टीमेटली मिलनी तो मुझे वो of course as a partner वो मुझे शेयर मिलेगा मेरा, लेकिन जो टैक्स दिया जाएगा वो किस रूप में दिया जाएगा? मेरे पर्सनल रूप में नहीं दिया जाएगा, पर्सनल स्टेटस में नहीं दिया जाएगा, वो फर्म के स्टेटस में दिया जाएगा, क्योंकि उस बिजनेस को करने के लिए हमने फर्म खोली है, पार्टनरशिप फर्म। क्लियर है, समझ में आ गई बात? अब बात करते हैं एओपी बीओआई की। एओपी क्या होता है, एओपी बीओआई क्या होते हैं, इसके बारे में डिस्कस करते हैं और फिर मैं आपको दोनों में डिफरेंशिएट बताऊंगा और इनकम टैक्स में इसको किस तरह से डिफाइन किया गया है वो बताऊंगा। एओपी होता है एसोसिएशन ऑफ पर्सन और बीओआई होता है body of individual. Association of person और body of individual, association of person और बॉडी ऑफ इंडिविजुअल। क्या है डिफरेंस? देखिए क्या होता है, मैं आपको क्लैरिफाई करता हूं। मुझे एक बिजनेस करना है। अब बिजनेस करने के लिए मेरे को क्या है, और लोगों की जरूरत है। तो मैं अपने दो फ्रेंड्स या और ज़्यादा के साथ में गया बात करने, यार मैं बिजनेस कर रहा हूं, आप मेरे साथ ज्वाइन कर लो। तो वो दोनों फ्रेंड मेरे साथ ज्वाइन कर लेते हैं। हम तीन लोग मिलकर बिजनेस चालू करते हैं। अब हम तीन लोग जब मिलकर बिजनेस चालू करते हैं तो उसका स्टेटस क्या हो सकता है? उसका स्टेटस फर्म भी हो सकता है, पार्टनरशिप फर्म। उसका स्टेटस एओ एलएलपी भी हो सकता है, लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप। उसका स्टेटस एओपी भी हो सकता है, उसका स्टेटस बीओआई भी हो सकता है। बात एक ही है, जब दो या दो से अधिक व्यक्ति मिलकर कोई बिजनेस करते हैं तो वो फर्म हो सकती है, एओपी हो सकता है, बीओआई हो सकता है। तीनों चारों में अलग अलग डिफरेंस है। वो थोड़ा सा अगर हम बात करें तो लीगलिटी फॉर्म में अलग अलग डिफरेंस है, उस पॉइंट पे हम नहीं जा रहे हैं। चीज एक ही है ऑलमोस्ट, थोड़ा बेसिक डिफरेंस अगर है लीगल पॉइंट ऑफ व्यू से तो वो है, अदरवाइज अगर हम बात करें इन जनरल तो एक ही चीज है। लेकिन इनकम टैक्स में डिफरेंशिएट कैसे किया गया? इनकम टैक्स में यह कहा गया है अगर एक फर्म में रिटर्न एग्रीमेंट है, लिखित समझौता है, रिटर्न एग्रीमेंट यानी लिखित समझौता, लिखित समझौता है तो तो हम उसको क्या मानेंगे? पार्टनरशिप फर्म। मान लेते हैं मैं और मेरे दोनों दोस्त तीनों मिलकर एक रिटर्न एग्रीमेंट कर लेते हैं, एक समझौता कर लेते हैं, लिखित अनुबंध बना लेते हैं कि यार हम कितना पैसा लाएंगे, क्या होगा क्या नहीं होगा वगैरह वगैरह, एक अनुबंध हमने कर लिया। तो हमारे को क्या माना जाएगा इनकम टैक्स एक्ट में? हमारे को फर्म माना जाएगा। Then it is, तो हमारे को फर्म, हमको क्या माना जाएगा? फर्म। लेकिन अगर हमारे बीच में कोई एग्रीमेंट ही नहीं है, हम तीनों मिल जाते हैं और बिजनेस चालू कर देते हैं ऐसे, कोई एग्रीमेंट नहीं है हमारे बीच में, कोई लिखित समझौता नहीं है, तो फिर हमको क्या माना जाएगा? फिर हमको एओपी या बीओआई माना जाएगा। फिर हमको एओपी या बीओआई माना जाएगा।
क्लियर है? इतना सा बेसिक डिफरेंस है किसमें, फर्म में, एओपी या बीओआई में। अगर दो या दो से अधिक व्यक्ति मिलकर आपस में बिजनेस चालू करते हैं और उनके बीच में लिखित समझौता है तो इनकम टैक्स एक्ट उन्हें क्या मान लेता है? फर्म, पार्टनरशिप फर्म। और लिखित समझौता नहीं है, रिटर्न एग्रीमेंट नहीं है, तो क्या मान लेता है? या तो एओपी या बीओआई। इन दोनों में क्या डिफरेंस है वो मैं आपको बताऊंगा। क्लियर है सबको? क्लियर है ये चीज? अब एओपी और बीओआई में क्या डिफरेंस है वो मैं आपको बताता हूं। एओपी और BOI, AOP that is association of person, Hindi में इसको बोलते हैं व्यक्तियों का समूह, और BOI that is body of individual, इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं व्यष्टियों, व्यष्टियों मतलब इंडिविजुअल का समूह। अब नाम से आपको पता चल गया, एओपी व्यक्तियों का समूह, बीओआई बॉडी ऑफ इंडिविजुअल व्यष्टियों का समूह। व्यक्ति और व्यष्टि, व्यक्ति की डेफिनेशन ब्रॉड है, उसमें इंडिविजुअल भी आता है, एचयूएफ भी आता है, पर्सन की डेफिनेशन तो पढ़ रहे हैं अपन, इंडिविजुअल भी आता है, एचयूएफ भी आता है, एओपी भी आता है, बीओआई भी आता है, फर्म भी आती है, सब आते हैं। लेकिन व्यष्टि क्या होता है? केवल इंडिविजुअल, केवल इंडिविजुअल। तो अब एओपी क्लियर हो गया हमारे को। एओपी क्या हुआ? एक ऐसी संस्था जिसका सदस्य कोई भी व्यक्ति हो सकता है। एओपी का सदस्य कोई भी व्यक्ति हो सकता है, जैसे कि व्यष्टि हो सकता है, व्यष्टि यानी इंडिविजुअल, संयुक्त परिवार, हिंदू संयुक्त परिवार हो सकता है, फर्म हो सकती है, कंपनी हो सकती है, कोई भी इसका मेंबर बन सकता है, कोई भी इसका मेंबर बन सकता है। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने एक एसोसिएशन ऑफ पर्सन का फॉर्मेशन किया, उसमें मैं मेंबर हूं, उसमें एक्स लिमिटेड एक कंपनी है वो भी मेंबर है, मैं भी मेंबर हूं एज पर्सन, एज इंडिविजुअल, और एक कंपनी भी उसमें मेंबर है। हो सकता है ऐसा एसोसिएशन ऑफ पर्सन में। तो इसलिए इसको बोलते हैं कि कोई भी व्यक्ति इसमें मेंबर बन सकता है। लेकिन बीओआई का मेंबर केवल कौन हो सकता है? सदस्य केवल व्यष्टि हो सकता है।
बीओआई का सदस्य केवल कौन हो सकता है? व्यष्टि हो सकता है, और कोई नहीं बन सकता इसका सदस्य। इसका सदस्य केवल कौन बन सकता है? व्यष्टि, व्यष्टि, इंडिविजुअल। तो ये बेसिक डिफरेंस है एओपी और बीओआई में। दूसरा डिफरेंस, कॉमन ऑब्जेक्ट। एओपी में जितने भी व्यक्ति होते हैं उनका समान उद्देश्य होता है, एक ही उद्देश्य के लिए वो काम करते हैं, समान उद्देश्य। लेकिन बीओआई में जो सदस्य हैं मे और मे नॉट कॉमन ऑब्जेक्ट, उद्देश्य, उद्देश्य एक या अलग हो सकता है। जो उद्देश्य है वो एक भी हो सकता है और अलग भी हो सकता है। जैसे मैं बॉडी ऑफ इंडिविजुअल ज्वाइन करता हूं, मेरा उद्देश्य अलग है, मेरे फ्रेंड का उद्देश्य अलग है, उद्देश्य अलग अलग भी हो सकता है, एक भी हो सकता है, अलग अलग भी। ये बेसिक डिफरेंस है। एग्जाम्पल, एसोसिएशन ऑफ पर्सन का एग्जाम्पल है जॉइंट वेंचर। आपने सुना होगा जॉइंट वेंचर, अकाउंट्स में भी पढ़ा होगा इसके बारे में। जॉइंट वेंचर थोड़े समय के लिए कोई किसी पर्टिकुलर काम को करने के लिए जब पार्टनरशिप की जाती है तो उसको जॉइंट वेंचर कहते हैं। क्लब या सोसाइटी, ये बॉडी ऑफ इंडिविजुअल के एग्जाम्पल है। तो ये डिफरेंस है एओपी और बीओआई में। चार दोस्तों ने मिलकर क्लब खोल लिया तो that is treated as body of individual. Clear है बच्चों? तो ये डिफरेंस है। तो पर्सन की डेफिनेशन में कौन कौन आया देखिए, हम पर्सन की डेफिनेशन पढ़ रहे हैं सेक्शन 231, उसमें इंडिविजुअल कवर हो गया। इंडिविजुअल अपने जैसे लोग, व्यष्टि जिन्हें बोलते हैं हिंदी में, यानी प्राकृतिक व्यक्ति। इंडिविजुअल में कैटेगरी है male, female, senior citizen, super senior citizen. Senior citizen किसे कहते हैं? वरिष्ठ नागरिक जिनकी आयु 60 साल या उससे ज्यादा हो। वरिष्ठ नागरिक, अति वरिष्ठ नागरिक, सुपर सीनियर सिटीजन किसे कहते हैं? जिनकी आयु 80 साल या उससे ज्यादा हो। क्लियर है? ये सब ध्यान रखिएगा, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पे बेस्ड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आते हैं। इसके अलावा एचयूएफ को इंक्लूड किया जाएगा, फर्म को इंक्लूड किया जाएगा, एलएलपी को इंक्लूड किया जाएगा, एओपी बीओआई को इंक्लूड किया जाएगा। एओपी बीओआई क्या है हम पढ़ चुके हैं। इसके अलावा पर्सन की डेफिनेशन में कंपनी को भी इंक्लूड किया जाएगा, कंपनी भी पर्सन की डेफिनेशन में आती है। कंपनी दो प्रकार की हो सकती है, इंडियन कंपनी भारतीय कंपनी और फॉरेन कंपनी यानी विदेशी कंपनी, दोनों को इंक्लूड किया गया है। पर्सन की डेफिनेशन में दोनों को इंक्लूड किया गया है, भारतीय कंपनी और विदेशी कंपनी। फर्क क्या है? भारतीय कंपनी क्या होती है? घरेलू कंपनी, डोमेस्टिक कंपनी क्या होती है? ऐसी कंपनी जिसका समामेलन भारत में हुआ है, जिसका समामेलन भारत में हुआ है। लिख देता हूं मैं, ध्यान दीजिएगा, जिसका समामेलन, समामेलन मतलब इनकॉर्पोरेशन भारत में हुआ है। और कौन सा एक्ट बना हुआ है कंपनीज के लिए, ये तो आपको पता होना चाहिए। कंपनीज के लिए कौन सा एक्ट बना हुआ है भारत में? इंडियन कंपनीज एक्ट 2013, ये तो आपने पढ़ा ही होगा। इंडियन कंपनीज एक्ट 2013 इसके लिए बना हुआ है। समझ में आई बात? समझ में आई बात सबको? तो अगर किसी कंपनी का इनकॉर्पोरेशन इंडिया में हुआ है तो उसको हम क्या बोलेंगे? इंडियन कंपनी। और फॉरेन कंपनी किसे बोलेंगे? जिसका समामेलन, उल्टा कर लो, जिसका समामेलन भारत के बाहर हुआ है, जिसका समामेलन भारत के बाहर हुआ है। समामेलन मतलब जन्म या रजिस्ट्रेशन, जन्म बोल दीजिए या रजिस्ट्रेशन बोल दीजिए। ऐसी कंपनी जिसका उद्भव या जन्म या रजिस्ट्रेशन भारत में है, भारतीय कंपनी अधिनियम 2013 में है, तो दैट इज इंडियन कंपनी और डोमेस्टिक कंपनी। और जिसका सम्मिलन भारत के बाहर हुआ है that is foreign company. Clear है सबको? तो इसको भी पर्सन की डेफिनेशन में इंक्लूड किया है। अर्थात अगर मैं कोई बिजनेस करने के लिए एक कंपनी फॉर्म करता हूं और उस कंपनी से पैसे कमाता हूं, इनकम कमाता हूं, तो मुझे टैक्स जो देना होगा वो मैं, मैं अपने पर्सनल या इंडिविजुअल रूप में नहीं दूंगा, वो कंपनी को ही टैक्स देना होगा। कंपनी ही टैक्स देगी, मैं नहीं दूंगा। मैं तो चलाने वाला हूं कंपनी। हालांकि सारा काम कौन करता है? कंपनी चलाने वाला। कृत्रिम व्यक्ति अपने आप तो काम करते नहीं है, लेकिन उसका स्टेटस अलग हो गया। ठीक है, क्लियर है पॉइंट? आगे चलते हैं। और अभी पर्सन की डेफिनेशन कंप्लीट नहीं हुई है। अभी पर्सन की डेफिनेशन में और किसे इंक्लूड किया जाएगा? लोकल अथॉरिटी। लोकल अथॉरिटी को बोलते हैं स्थानीय प्राधिकरण।
स्थानीय प्राधिकरण। स्थानीय प्राधिकरण क्या होते हैं? सरकारी संस्थाएं, सरकारी संस्थाएं जो स्थानीय स्तर पर कार्य करती हैं। लोकल अथॉरिटी, स्थानीय प्राधिकरण, ऐसी संस्थाएं, सरकारी संस्थाएं जो स्थानीय स्तर पर, लोकल लेवल पर काम करती हैं, उनको हम बोलते हैं स्थानीय प्राधिकरण, लोकल अथॉरिटी। जैसे कि जेएनएन जयपुर नगर निगम, JDA Jaipur development authority, Jaipur विकास प्राधिकरण, ग्राम पंचायत, ग्राम पंचायत एक्सेट्रा, ये सब लोकल अथॉरिटीज हैं। और ध्यान दीजिएगा, इनकम टैक्स एक्ट इनको भी पर्सन मानता है, अर्थात इन पर भी इनकम टैक्स एप्लीकेबल है, इन पर भी इनकम टैक्स। अब आप बोलोगे सरकार सरकारी संस्था से टैक्स ले रही है, डिफरेंशिएट नहीं किया गया है, इनकम टैक्स एक्ट में डिफरेंशिएट नहीं किया गया है, ठीक है। इनको भी, इन पर भी इनकम टैक्स को एप्लीकेबल किया गया है। और लास्ट में आता है आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन। बेटा आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन क्या है, ध्यान दीजिएगा, कृत्रिम वैधानिक व्यक्ति, कृत्रिम वैधानिक व्यक्ति, आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन। जितने भी हमने पर्सन के टाइप्स पढ़े, individual, HUF, firm, LLP, AOP, BOI, company, local authority, इनके अलावा भी अगर कोई बचता है और जिसका एक लीगल स्टेटस है, जिसका एक लीगल स्टेटस है, वो कवर होंगे एजेपी में। यानी जो ऊपर किसी भी कैटेगरी में कवर नहीं है वो किस में कवर हो जाएगा, एजेपी में कवर हो जाएगा। बस उसका लीगल स्टेटस होना चाहिए। एग्जाम्पल है यूनिवर्सिटीज, टेम्पल्स, ये इसके एग्जाम्पल है। यूनिवर्सिटीज हैं, इन पर भी इनकम टैक्स एप्लीकेबल है। जो टेम्पल्स आप देखते हो, मंदिर जितने भी हैं जिनको कोई संस्था चलाती है, इन पर भी इनकम टैक्स एप्लीकेबल है। इन सबको पर्सन की डेफिनेशन में कवर किया गया है।
समझ में आई बात सबको? तो ये पर्सन की डेफिनेशन यहां पर कंप्लीट हो जाती है। तो दो डेफिनेशन हमने पढ़ ली अभी तक बच्चों, ध्यान दीजिएगा, दो डेफिनेशन हम पढ़ चुके हैं। पहली डेफिनेशन असेसी, करदाता, सेक्शन 2 सबसेक्शन 7, वह वो व्यक्ति जो टैक्स चुकाने के लिए उत्तरदायी है। और वो व्यक्ति कौन है? तो व्यक्ति की डेफिनेशन, पर्सन की डेफिनेशन सेक्शन 2 सबसेक्शन 31 में बताई गई है, सेक्शन 2 सबसेक्शन 31 में। और व्यक्ति कौन है? इसमें कृत्रिम और प्राकृतिक दोनों व्यक्तियों को शामिल किया है। प्राकृतिक व्यक्ति कौन होता है? इंडिविजुअल, अपने जैसे लोग, ह्यूमन बीइंग। इसके अलावा कृत्रिम व्यक्ति जो किसी संस्था के रूप में होते हैं, जैसे H U F, A O P, B O I, firm, L L P, company, ये सब, ये सब पर्सन के डेफिनेशन में इंक्लूड किए गए हैं। तो दो डेफिनेशन हम कवर कर चुके हैं। आगे चलते हैं बच्चों, दो डेफिनेशन कवर करने के बाद जो नेक्स्ट डेफिनेशन आती है that is previous year. Previous year की डेफिनेशन आती है बेटा, प्रीवियस ईयर, प्रीवियस ईयर, इसकी डेफिनेशन सेक्शन 2 सबसेक्शन 34 और सेक्शन 3 में इसके बारे में बताया गया है। सेक्शन 2 सबसेक्शन 34 एंड सेक्शन 3 में इसके बारे में बताया गया है। और प्रीवियस ईयर समझ लीजिए, शॉर्ट में पीवाई बोलते हैं, हिंदी में गत वर्ष। मैं दोनों चीज आपको हिंदी इंग्लिश साथ साथ बताते हुए चल रहा हूं, दोनों टर्म्स ध्यान रखिएगा। प्रीवियस ईयर हिंदी में गत वर्ष, शॉर्ट में पीवाई, और इसकी डेफिनेशन है सेक्शन 2 सबसेक्शन 34 एंड सेक्शन 3। क्या है प्रीवियस ईयर? ये वो साल है जिसमें इनकम कमाई जाती है। It is the year in which income is earned. वह वर्ष जिसमें आय कमाई गई है, वह वर्ष जिसमें आय कमाई गई है उसको बोलते हैं प्रीवियस ईयर, यानी गत वर्ष। दूसरे शब्दों में इसको हम फाइनेंशियल ईयर बोल सकते हैं। It is treated as financial year, वित्त वर्ष बोल सकते हैं इसको। वित्त वर्ष आप सब जानते हैं, वित्त वर्ष क्या होता है भाई? वित्त वर्ष, फाइनेंशियल ईयर, अकाउंटिंग ईयर, ठीक है ना। और ये कब से कब तक होता है? 1 अप्रैल से 31 मार्च। ये ईयर कब से कब तक होता है? 1 अप्रैल, से 31 मार्च तक का ये ईयर होता है। 1 अप्रैल से 31 मार्च तक का ईयर जो होता है इसको हम बोलते हैं फाइनेंशियल ईयर, यानी वो ईयर जिसमें हमने इनकम को अर्न किया है, वो ईयर जिसमें हमने इनकम को अर्न किया है, प्रीवियस ईयर। समझ में आई बात? असेसमेंट ईयर, अब आता है next assessment year. Assessment year section 2 subsection 9 में इसकी डेफिनेशन दी गई है। कर निर्धारण वर्ष बोलते हैं इसको, कर निर्धारण वर्ष इसको बोलते हैं, कर निर्धारण वर्ष। प्रीवियस ईयर को आय वाला वर्ष, आय वाला वर्ष, और असेसमेंट ईयर को कर निर्धारण वाला वर्ष। फर्क है दोनों में। असेसमेंट ईयर क्या होता है? It is the year in which income, income of previous year is taxable. ये वो साल है जिसमें प्रीवियस ईयर यानी गत वर्ष की इनकम को टैक्सेबल किया जाएगा। इसमें गत वर्ष की आय कर योग्य की जाती है। गत वर्ष की आय को कर योग्य करने के लिए हमें असेसमेंट ईयर को देखना होता है। और ये असेसमेंट ईयर कब होता है? Just next to previous year, यानी गत वर्ष से अगला वर्ष। गत वर्ष से अगले वर्ष को हम क्या बोलते हैं? असेसमेंट ईयर, यानी कर निर्धारण वर्ष। जो हमारा गत वर्ष है इससे जस्ट अगले वाले ईयर को हम बोलते हैं कर निर्धारण वर्ष। यानी इनकम टैक्स एक्ट में आपको दो दो साल का कंसेप्ट एक साथ चलेगा भैया, एक प्रीवियस ईयर, दूसरा assessment year, previous year assessment year, दो दो साल का कंसेप्ट चलेगा, दो दो साल का concept, previous year assessment year. और ये भी कब से कब तक होता है? वही 1 अप्रैल से 31 मार्च का साल होता है। ये भी, ये भी 1 अप्रैल से 31 मार्च का होता है। तो 2 साल, प्रीवियस ईयर जिसमें हम कमाएँगे और असेसमेंट ईयर जिसमें हम टैक्स देंगे। प्रीवियस ईयर में कमाएँगे और टैक्स कब देना है? असेसमेंट ईयर में।
प्रीवियस ईयर खत्म होते ही कौन सा ईयर चालू हो जाता है? असेसमेंट ईयर। तो मैंने जो भी प्रीवियस ईयर में कमाया उसका टैक्स मुझे कब देना है? आज नहीं देना, उसका टैक्स मुझे देना है अगले साल, यानी असेसमेंट ईयर में। असेसमेंट ईयर में उसका टैक्स दिया जाता है। ठीक है, मैं आपको बताऊं, अगर हम बात करें, अभी हमारा प्रीवियस ईयर है 2019-20 और हमारा असेसमेंट ईयर क्या रहेगा, इससे अगला 2020-21, ये हमारा असेसमेंट ईयर होगा। 2019-20 ये तो प्रीवियस ईयर, और 2020-21 ये असेसमेंट ईयर, गत वर्ष कर निर्धारण वर्ष। क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि 1 अप्रैल 2019 से लेकर 31 मार्च 2020 के दौरान मैं जो भी कमाऊंगा, इस दौरान, इस 12 महीने के दौरान मैं जो भी कमाऊंगा उसका टैक्स मुझे देना है 1 अप्रैल 2020 से लेकर 31 मार्च 2021 के बीच में मुझे उसका टैक्स देना है। यानी हम इसी के प्रोविजन पढ़ने वाले हैं, इसी के प्रोविजन अभी हम पढ़ेंगे और नेक्स्ट ईयर आने पर फिर हमारे प्रोविजन अगर कोई चेंज होता है तो वो चेंज हम पढ़ेंगे। फिलहाल अभी तो यही चीज चल रही है प्रेजेंट में। अगर हम आज की बात करें तो हमारे ऊपर प्रीवियस ईयर कौन सा है अभी 2019-20 और उसका टैक्स हमें कब देना है 2020-21 में, अभी यही चल रहा है। तो इसी के रियल रूल्स आपको पढ़ने हैं और इन दोनों से रिलेटेड जो भी INCOME TAX ACT है वो उसकी रेट क्या होगी, वो कहां गिवन है, तो इसके लिए annual finance act, annual finance act हमें देखना होगा और इनके लिए कौन सा एनुअल फाइनेंस एक्ट एप्लीकेबल होगा 2019। कौन सा एनुअल फाइनेंस एक्ट एप्लीकेबल होगा 2019 वाला फाइनेंस एक्ट एप्लीकेबल होगा। वो बजट जो पिछले साल 2019 में आया था वो एप्लीकेबल होगा। भाई करंट ईयर में जो बजट आएगा वो तो अगले साल के लिए होगा ना, वो किसके लिए होगा? अगले साल के लिए। तो उसके प्रोविजन कब एप्लीकेबल होंगे? अगले साल। तो आज जो प्रोविजन एप्लीकेबल है वो तो कौन से बजट के लिए, जो आ चुका है। 2019 में जो बजट आया था एनुअल फाइनेंस एक्ट, वो हम डिस्कस करेंगे। अगर हमें ये वाला प्रीवियस ईयर 2020 और 21 और अगले साल क्या होगा, चेंज हो जाएगा। अगले साल अगर हम हमारा प्रीवियस ईयर अगर 20-21 होगा तो असेसमेंट ईयर 21-22 होगा, उसके लिए फाइनेंस एक्ट कौन सा लगेगा, 2020 लगेगा। इस तरह से ये कंसेप्ट चलता है। ठीक है, तो I hope कि आपको ये क्लियर हुआ।
तो प्रीवियस ईयर असेसमेंट ईयर आपको कवर हो गया। तो चार डेफिनेशन हम पढ़ चुके हैं इनकम टैक्स एक्ट में। असेसी सेक्शन 2 सबसेक्शन 7, वो व्यक्ति जो टैक्स चुकाने के लिए उत्तरदायी है। पर्सन सेक्शन 231, जिसमें नेचुरल और आर्टिफिशियल दोनों पर्सन आएंगे, फर्म, कंपनी, इंडिविजुअल सब। प्रीवियस ईयर गत वर्ष यानी फाइनेंशियल ईयर जिसमें आय कमाई गई है, और असेसमेंट ईयर यानी कर निर्धारण वर्ष जिसमें टैक्स दिया जाएगा यानी अगला साल। क्लियर है पॉइंट? आगे चलते हैं। कुछ कंसेप्ट है वो हम समझ लेते हैं। इनकम टैक्स एक्ट में कुछ कंसेप्ट है जो हमें समझने होंगे, इनकम से संबंधित कंसेप्ट फटाफट समझ लेते हैं। इनकम में भी लीगल और इलीगल। जो आपकी आय है वो चाहे वैध तरीके से कमाई हो चाहे अवैध तरीके से कमाई हो, लीगल हो या इलीगल हो, आपको टैक्स देना पड़ेगा। इनकम में भी रेगुलर और इरेगुलर, रेगुलर यानी नियमित, कुछ लोग नियमित कमाते हैं पूरे साल कमाते हैं, कुछ लोग अनियमित यानी सीजनल कमाते हैं, उससे भी कोई मतलब नहीं है, टैक्स तो देना पड़ेगा। इनकम में भी लमसम और इंस्टॉलमेंट, लमसम मतलब एक मुश्त, कुछ लोगों को एक मुश्त पैसा मिल जाता है, कुछ लोगों को किस्तों में पैसा मिलता है, उससे भी कोई मतलब नहीं है, इनकम तो इनकम है, टैक्स आपको देना पड़ेगा। इनकम में भी कैश और इन काइंड, मॉनेटरी और नॉन मॉनेटरी। इनकम मौद्रिक भी हो सकती है यानी कैश में, और इनकम गैर मौद्रिक भी हो सकती है यानी बिना कैश में। अब आप बोलोगे ऐसा कैसे, यह भी बहुत इंपॉर्टेंट है, समझने वाली चीज है। आपने आ, किसी कंपनी में आप काम करते हो, उस कंपनी में आपको सैलरी मिल जाती है कैश में, वो आपकी इनकम है। मान लेते हैं कंपनी आपको सैलरी के साथ साथ में सैलरी के साथ साथ में आने जाने के लिए गाड़ी भी दे देती है, गाड़ी दे दी कंपनी ने, गाड़ी की सुविधा, गैर मौद्रिक, लेकिन यह भी इनकम है। इनकम टैक्स एक्ट में इसको भी इनकम माना जाता है, इस पर भी टैक्स लगेगा। तो इनकम चाहे मौद्रिक हो चाहे गैर मौद्रिक हो, you have to pay tax. Future income, भविष्य की आय कर योग्य नहीं होगी, भविष्य की आय कर योग्य नहीं। कुल मिला के इनकम टैक्स एक्ट में फ्यूचर में क्या होने वाला है इसको इग्नोर किया गया। फ्यूचर में क्या होने वाला है छोड़ दीजिए।
फ्यूचर की बात नहीं करेंगे, आज की बात करो, आज आपने क्या कमाया उस पर आपको टैक्स देना है। फ्यूचर में क्या कमाने वाले हो या फ्यूचर में क्या लॉस होने वाला है इसको भूल जाइए, इस पे आपको कुछ नहीं करना है। Income must come from outside India, nobody can from outside, sorry outside, nobody can earn from himself. आय बाहर से आनी चाहिए, बाहर से आनी चाहिए। बाहर से आने का मतलब कि नहीं आउट ऑफ इंडिया, नहीं, वो नहीं बोल रहा हूं मैं। इनकम बाहर से आनी चाहिए, कोई भी व्यक्ति अपने आप से नहीं कमा सकता। For example as a chartered accountant मैं अगर अपनी पर्सनल रिटर्न भरता हूं, पर्सनल अकाउंटिंग करता हूं, तो क्या मैं अपने आप से फीस लूंगा? <laughs> यानी मैं अपने आप से तो नहीं कमा सकता ना। मैं, मेरी कमाई कब होगी? जब मैं बाहर के लोगों के लिए कुछ काम करूं और उनसे मेरे को पैसा मिले तो मेरे को इनकम अर्न होगी। मैं मेरी घर में अगर कोई काम होता है उसको करने के लिए मैं उसके लिए थोड़ा ना कोई फीस चार्ज होती है। तो इनकम का कंसेप्ट है कि इनकम कहां से आनी चाहिए? बाहर से आनी चाहिए। कोई भी व्यक्ति अपने आप से नहीं कमा सकता। और लास्ट में है पिन मनी। बेटा पिन मनी और pocket money, pocket money is not taxable. आपको पॉकेट मनी मिलती है, टैक्सेबल नहीं है। इसके अलावा पिन मनी, स्त्री धन, स्त्री धन महिलाओं का पैसा, महिलाएं जो घर खर्चों में जो सेविंग कर लेती हैं उनका जो पैसा होता है पिन मनी, पिन मनी बोलते हैं, it is not taxable at all. ठीक है, ये टैक्सेबल नहीं है। आहा, अब आते हैं charge of income tax, section four, charge of income tax. आयकर को चार्ज करने का आधार क्या है, आयकर कैसे चार्ज किया जाएगा उसके बारे में बताया जा रहा है। सेक्शन फोर में इसके बारे में बताया गया है। Income tax is levied by central government. Levied मतलब लागू करना, मैं आपको बता चुका हूं, लेविड, लेवी यानी लागू करना। इनकम टैक्स किसके द्वारा लगाया जाता है? Central government. तो आयकर केंद्र सरकार द्वारा द्वारा लागू किया जाता है। कौन लागू करता है इनकम टैक्स? इनकम टैक्स लागू करने का अधिकार किसके पास है? सेंट्रल गवर्नमेंट, केंद्र सरकार इसे लागू करती है। क्लियर है? पॉइंट क्लियर है? It is levied on person having income if his income exceed exemption limit. ये किस पे लगाया जाता है? उस व्यक्ति पर जिसकी आय है। किस पे लगाया जाता है? उस व्यक्ति पर लगाया जाता है जिसकी आय है। जाहिर सी बात है, कौन लगाता है ये समझ में आ गया, केंद्र सरकार। किस पे लगाते हैं? उस व्यक्ति पर जिसकी आय है। जिस व्यक्ति की आय नहीं उससे तो लेना ही नहीं है। जिस व्यक्ति की आय है उससे लेना है इनकम टैक्स। जिस व्यक्ति की आय है उससे लेना है। अब सवाल ही उठता है, प्रत्येक व्यक्ति कुछ ना कुछ कमाता है, छोटा आदमी भी बड़ा आदमी भी कुछ ना कुछ वो अर्निंग करते हैं, क्या सबसे लेना है टैक्स? नहीं। दिमाग में ये चीज बैठा लीजिए, उस व्यक्ति पर लगाया जाता है जिसकी आय है, बशर्ते <coughs> सॉरी उसकी आय एग्जम्पशन लिमिट से ज्यादा हो जाए। एग्जम्पशन लिमिट को बोलते हैं करमुक्त सीमा। करमुक्त सीमा से ज्यादा हो, बशर्ते उसकी आय करमुक्त सीमा से ज्यादा हो, तभी उससे टैक्स लिया जाएगा। ऐसे नहीं कि हर व्यक्ति, कोई सौ रुपए कमा रहा है तो उससे भी ले लो टैक्स, कोई हजार कमा रहा है तो उससे भी ले लो, नहीं, ऐसा नहीं है। केंद्र सरकार लेगी, उस व्यक्ति से लेगी जिसकी आय है, लेकिन कब लेगी? जब उसकी आय जो बेसिक एग्जम्पशन लिमिट है ना, बेसिक एग्जम्पशन लिमिट यानी करमुक्त सीमा। करमुक्त सीमा मतलब ऐसी सीमा जिस पे टैक्स नहीं लगता, आय की वो सीमा जिस पे टैक्स नहीं लगता, उससे ज्यादा है तो ही टैक्स लेना है। अगर आपकी आय यहां तक है, जिसे हम बोलते हैं एग्जम्पशन लिमिट, तो यहां तक टैक्स नहीं लिया जाएगा। जैसे आपकी आय इससे ज्यादा हो जाएगी आपसे टैक्स लिया जाएगा। वर्तमान की बात करें तो वर्तमान में वो करमुक्त सीमा है, इन जनरल अगर हम बात करें ढाई लाख रुपए, इन जनरल बता रहा हूं मैं, बाकी अलग अलग पर्सन के लिए अलग अलग लिमिट है, इन जनरल बता रहा हूं ढाई लाख रुपए। एक सामान्य केस की अगर हम बात करें, अगर किसी व्यक्ति की पूरे साल की आय, कौन सा साल, गत वर्ष, प्रीवियस ईयर, अगर उसके पूरे साल की आय ढाई लाख तक है तो उसे टैक्स देने की जरूरत नहीं है। जैसे ही उसकी आय ढाई लाख को क्रॉस करेगी उसको टैक्स देना पड़ेगा। किस रेट से देना है वो बाद में डिस्कस करेंगे, वो बात की बात है। क्लियर है पॉइंट, समझ में आ गई बात? किस रेट से लगेगा? It is levied at prescribed rate in prescribed manner. किस रेट से लगेगा? यह निर्दिष्ट निर्दिष्ट दर से लिया जाएगा। किस दर से लिया जाएगा? जो निर्दिष्ट दर होगी, जो गवर्नमेंट ने तय कर रखी है, उस दर से इसको चार्ज किया जाएगा भाई। जो दर सरकार ने, वो दर क्या है वो पढ़ेंगे हम। अभी ये ध्यान रखो कि जो निर्दिष्ट दर है, निर्दिष्ट दर मतलब वो दर जो सरकार ने निर्धारित कर रखी है उससे लिया जाएगा। ठीक है। एनुअल टैक्स है, वार्षिक कर है ये बेटा, हर महीने नहीं लेना है, पूरे साल की इनकम कमाई आपने, जो भी टैक्स बना वो आपको देना है एक साथ, एनुअल टैक्स बोलते हैं इसको। और लास्ट वाला जो पॉइंट है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, लास्ट वाला पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। ये पॉइंट क्या है? It is levied on the basis of residential status and place of accrual or receipt. यह इसकी बात बता रहा हूं, ध्यान दीजिएगा। यह निवासी स्थिति, रेजिडेंशियल स्टेटस मतलब निवासी स्थिति तथा उपार्जन स्थल के आधार पर चार्ज किया जाता है। यह चीज भी इंपॉर्टेंट है। इनकम टैक्स को हम किस बेसिस पे चार्ज करते हैं? निवासी स्थिति और उपार्जन स्थल, ये दो चीजें इंपॉर्टेंट है इनकम टैक्स चार्ज करने के लिए। इसको समझने के लिए ये समझ लीजिए। Income tax, Indian income tax Bharat में तो लागू होगा ना, भारत के बाहर तो लागू नहीं होगा। तो अगर कोई व्यक्ति अमेरिका में रहता है, क्या हम उससे टैक्स वसूल सकते हैं? नहीं। हम उसी व्यक्ति से टैक्स वसूल सकते हैं जो भारत में रहता हो, भारत में रहता हो। तो निवासी स्थिति इज इंपॉर्टेंट। मैं अगर भारत में रहता हूं मुझसे लिया जाएगा, मैं भारत में नहीं रहता हूं तो मुझसे नहीं लिया जाएगा। दूसरा, उपार्जन स्थल, एक्रूअल प्लेस, एक्रूअल प्लेस को भी ध्यान में रखना है। यानी वो इनकम जो भारत में जिसका उद्गम स्थल है, भारत में जिसका उपार्जन हुआ है, उससे ही, उस पे ही टैक्स लगेगा।
इसीलिए आप देखें कई लोग भारत से बाहर आके यहां पे पैसा कमाते हैं और फिर चले जाते हैं वापस, लेकिन चूंकि वो यहां कमाते हैं तो यहां पे उनको टैक्स देना पड़ेगा, चाहे वो रहता बाहर हो, डजेंट मैटर। तो दोनों में से एक चीज यहां इंडिया में हो जानी चाहिए, या तो उसकी निवासी स्थिति यहां पर हो या फिर उसने इनकम कहां कमाई हो, भारत में। उपार्जन स्थल मतलब कमाने का स्थल, कहां कमाया है इनकम को। तो दोनों में से अगर एक चीज इंडिया में है तो उसको टैक्स देना ही पड़ेगा। क्लियर है पॉइंट, समझ में आई बात सबको? तो बच्चों आज के लेक्चर में हम इतना ही रखते हैं। बेसिक कंसेप्ट आज हमने डिस्कस किया, आगे और भी इसके बारे में डिस्कस करेंगे। और ये ध्यान रखिए बेटा, दिमाग में बैठा लीजिए, जो बेसिक कंसेप्ट हम पढ़ रहे हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। बहुत सारे क्वेश्चन इसमें से बनते हैं। तो आज के लिए मुझे इजाजत दीजिए, थैंक यू, बाय बाय। फिर मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में नई चीज के साथ। Okay, thank you.